हेलो दोस्तों, bloody Sunday यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है जय और आज मैं आपको डराने के लिए सब्सक्राइबर्स की भेजी कुछ सच्ची बेहद डरावनी कहानियां लेकर आया हूं। तो खुद भी सुनिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। और अब चलिए कहानियों की तरफ बढ़ते हैं। मेरा नाम अखिलेश बंसल है। आज मैं आपको मेरे और मेरे मामा के लड़के अशोक के साथ घटी एक बिल्कुल सच्ची घटना से रूबरू करवाने जा रहा हूं। मैं राजस्थान के एक छोटे से जिले का रहने वाला हूं। ये आज से करीब चार पाँच साल पहले की बात है। मैं गर्मियों की छुट्टियों में अपनी नानी के गांव गया हुआ था। हम वहां रात में पहुंचे थे। रात में तो मैं खाना खाकर सो गया। फिर अगले दिन दोपहर में नानी के घर पर सब लोग सो रहे थे। सिर्फ मैं और मेरे मामा का लड़का ही जाग रहा था। उसका नाम अशोक था। जब सब लोग सो गए तो अशोक ने मुझसे कहा कि चलो गांव से बाहर बाग में जामुन खाने चलते हैं। मैं भी घर पर बैठा बोर हो रहा था, तो हम दोनों जामुन खाने के लिए जाने लगे। जब हम गांव के बाहर उस बाग में पहुंचे तो मैंने देखा कि वहां जामुन का एक बहुत ही बड़ा पेड़ था और दोपहर के वक्त वहां कोई भी दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने अशोक से कहा कि वाह यार, तेरा जामुन का पेड़ तो बहुत बड़ा है। तो उसने हंसते हुए कहा कि अरे नहीं यार, ये मेरा नहीं है, ये पूरी बाग एक खड़ूस बुढ़े की है, वो किसी को भी जामुन खाने नहीं देता है। अशोक की बात सुनकर मैं बोला कि अरे यार, जब वो बुढ़ा किसी को जामुन खाने नहीं देता है तो फिर तू मुझे यहां क्यों लेके आया है? तब अशोक ने कहा कि अरे भाई, अब परेशान होने की कोई बात नहीं है। उस बुढ़े की कुछ दिन पहले मौत हो चुकी है, अब जितना मर्जी हो हम जामुन खा सकते हैं। फिर हम दोनों जामुन के पेड़ पर चढ़ने लगे और पेड़ पे चढ़कर जामुन खाने लगे। हम दोनों जामुन खा ही रहे थे कि तभी हमें एक बहुत ही भयानक कुर्राने की आवाज़ सुनाई दी। वो सुन के हम बहुत डर गए और जब हमने इधर उधर देखा तो हमें कोई दिखाई नहीं दिया और अचानक वहां गहरी खामोशी पसर गई। तभी मैंने अशोक से कहा, भाई चल यहां से चलते हैं, मुझे यहां कुछ ठीक नहीं लग रहा है। तो अशोक बोला कि अरे पागल है तू, जो दिन में डर रहा है वो किसी जानवर की आवाज थी, और फिर तू टेंशन क्यों लेता है, मैं हूं ना, चुपचाप जामुन खा।
फिर हम दोनों वापस जामुन खाने लगे, लेकिन तभी वो जामुन का पेड़ जोर जोर से हिलने लगा और अब वो गुर्राने की आवाज हमारे सिर के ऊपर से आ रही थी। हमने ऊपर देखा तो हमारे रोंगटे खड़े हो गए। हमने देखा कि एक बहुत ही भयानक शक्ल वाला बुढ़ा ऊपर एक टहनी पे अपने दोनों पैर लटका के बैठा हुआ था। उसके सर से खून बह रहा था और आंखें बिल्कुल काली हो रखी थी और उसका चेहरा सड़ा गला हुआ था। वो देख के हमारे पसीने छूट गए और डर के मारे हम ऊपर से ही नीचे कूद गए। नीचे कटी हुई घास का गट्ठर रखा हुआ था, मैं उसी पे जाकर गिरा और मुझे कुछ नहीं हुआ। लेकिन जब मैंने उठ के अशोक की तरफ देखा तो वो सख्त जमीन पर बेहोश पड़ा हुआ था। मैं उसे उठाने के लिए उसकी तरफ बढ़ा ही था कि तभी अचानक वो बुढ़े का भूत अशोक के सामने आ गया। वो देख के मैं बहुत डर गया और वहां से गांव की तरफ भागने लगा। फिर जब मैं मामा के घर पहुंचा तो सब लोग सो रहे थे। मैंने सबको जगाया और उन्हें पूरी बात बताई। सारी बातें सुनकर घर वाले सकते में आ गए और मामा ने गांव के कुछ लोगों को साथ लिया और हम सब गांव के बाहर उसी जामुन के पेड़ की तरफ भागे। और जब हम वहां पहुंचे तो वहां हमने जो देखा वो देख के हमारे पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। हमने देखा कि जामुन के पेड़ के नीचे अशोक की अधखाई लाश पड़ी थी और उसके धड़ पर सर नहीं था और उसकी लाश इतनी विभत्स हालत में थी कि एक नज़र उसे देख पाना भी मुश्किल हो रहा था। अशोक की लाश को देखकर मामा जोर जोर से रोने लगे। सभी लोगों ने मामा को संभाला और अशोक की मौत की खबर मिलते ही मामी, नानी सबका रो रो कर बुरा हाल हो गया। पूरे घर पर मातम पसर गया। फिर उसी दिन अशोक का अंतिम संस्कार किया गया। दोस्तों, आज इस घटना को हुए चार पांच साल बीत चुके हैं, मगर आज भी जब मुझे वो घटना याद आती है तो मेरी रूह कांप उठती है। तो दोस्तों, ये थी मेरे और मेरे मामा के लड़के अशोक के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना।
तो चलिए दोस्तों, अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं। मेरा नाम पंकज सैनी है। मैं आपको एक सच्ची कहानी बताना चाहता हूँ। मैं उड़ीसा के कलाहांडी डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला हूँ। ये बात तकरीबन चार साल पुरानी है। तो हुआ कुछ ऐसा था कि एक रात करीब दो बजे मेरे फ़ोन पर एक अननोन नंबर से कॉल आया। मैंने फ़ोन उठाया तो दूसरी तरफ एक आदमी था। उसने मुझसे कहा कि आप अशोक सैनी को जानते हैं? तो मैंने कहा हाँ, वो मेरे चाचा हैं। तो उस आदमी ने कहा कि आपके चाचा का एक्सीडेंट हो गया है, आप जल्दी से आ जाइए। वो सुन के मैं बहुत परेशान हो गया। मैंने तुरंत उस आदमी से एड्रेस लिया और बाइक लेकर जहां पर चाचा का एक्सीडेंट हुआ है वहीं जाने लगा। वो रास्ता मेरे घर से तकरीबन दस किलोमीटर दूर था। मैं बाइक भगाते हुए लगभग आधा रास्ता पार कर चुका था। इतनी रात गए रास्ता बिल्कुल साफ था। मैं आगे बढ़ ही रहा था कि तभी मुझे रास्ते पर एक आदमी जाता हुआ दिखाई दिया। मैं उस आदमी के और करीब पहुंचा तो मैंने देखा वो मेरे चाचा ही थे जिनके एक्सीडेंट की खबर उस आदमी ने दी थी। मैंने तुरंत उनके पास मेरी बाइक रोकी और उनसे कहा कि चाचा, आप यहाँ पर? फ़ोन पर तो एक आदमी ने बताया कि आपका एक्सीडेंट हो गया है। मगर मेरी बातों का चाचा ने कोई जवाब नहीं दिया और वो आगे चलने लगे। वो देख के मुझे बहुत हैरानी हुई। फिर मैं भी बाइक से उतर गया और उनके पीछे पीछे जाने लगा और जैसे ही मैंने उन्हें रोकने के लिए अपना हाथ उनके ऊपर रखा तो मैंने देखा मेरा हाथ चाचा के शरीर से और पार चला गया। वो देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए और तभी अचानक चाचा गायब हो गए। वो देख के मैं बहुत डर गया। फिर जब मैं एक्सीडेंट वाली जगह पर पहुंचा तो वहां पुलिस भी आ चुकी थी और तब मुझे पता चला कि एक्सीडेंट में चाचा की मौत हो गई है। उनकी लाश को स्ट्रेचर पर लिटाया जा रहा था और बॉडी पोस्टमार्टम के लिए ले जा जा रही थी। चाचा के अंतिम संस्कार के बाद मैंने सारी बात अपने घर वालों को बता दी, लेकिन उसके बाद मुझे चाचा की आत्मा फिर कभी दिखाई नहीं दी। तो दोस्तों, ये थी पंकज सैनी जी के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना।
तो चलिए दोस्तों, अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं। मेरा नाम कार्तिक पटेल है। मैं राजस्थान के जैसलमेर जिले का रहने वाला हूँ। आज मैं आपको मेरी बहन के साथ घटी एक बिल्कुल सच्ची घटना बताने जा रहा हूँ। ये बात करीब दो साल पहले की है। मेरी बहन कोचिंग टीचर है, तो उन दिनों कोचिंग पढ़ाने के लिए वो लोगों के घर जाया करती थी, जिस वजह से उसे रात में लौटते हुए दस ग्यारह बज जाया करते थे। तो एक रात जब वो कोचिंग पढ़ाकर वापस अपनी स्कूटी से घर लौट रही थी, तो आते हुए जब वो घर से बस कुछ दूर थी तो उसे आगे रास्ते के बीच में कोई बैठा हुआ दिखाई दिया। मेरी बहन ने ध्यान से देखा तो वो कोई औरत थी। इतनी रात गए एक औरत को रास्ते के बीच बैठा देख मेरी बहन को बहुत हैरानी हुई, लेकिन उसने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और उस औरत के बगल से आगे जाने लगी। लेकिन तभी उस औरत ने मेरी बहन से कहा कि तू बचकर नहीं जा सकती, मैं तुझे मार दूंगी। ये सुन के मेरी बहन ने उस औरत की तरफ देखा तो उसके रोंगटे खड़े हो गए। दरअसल अब उस औरत का चेहरा पूरा सफ़ेद पड़ चुका था और उसकी आंखों की जगह पर दो गहरे काले गड्ढे थे। वो देखकर डर के मारे मेरी बहन स्कूटी से नीचे गिर पड़ी। तभी वो चुड़ैल मेरी बहन के सामने आ गई और उसने मेरी बहन की गर्दन पकड़ ली। लेकिन मेरी बहन की गर्दन पकड़ते ही उस चुड़ैल को जैसे करंट सा लगा और वो मेरी बहन से दूर जाकर खड़ी हो गई। वो देखकर मेरी बहन को कुछ समझ नहीं आया, मगर तभी उस चुड़ैल ने मेरी बहन से कहा कि तेरी गर्दन पर जो तूने पहन रखा है उसे निकाल कर फेंक दे, वरना मैं तुझे बहुत बुरी मौत दूंगी। वो सुन के मेरी बहन को समझ आया कि वो चुड़ैल क्यों उसके करीब नहीं आ पा रही थी। दरअसल मेरी बहन ने अपने गले में काली माता की लॉकेट पहन रखी थी। फिर मेरी बहन ने काली माता की जय बोली और माँ काली की कृपा से मेरी बहन में मानो हिम्मत सी आ गई और उसने अपनी स्कूटी स्टार्ट की और तुरंत वहां से घर की तरफ जाने लगी। वो चुड़ैल दूर खड़ी मेरी बहन को देख रही थी।
जाते हुए मेरी बहन काली माता का नाम ले रही थी, शायद इसीलिए वो चुड़ैल उसके करीब नहीं आ पा रही थी। फिर घर पहुंचकर मेरी बहन ने सारी बात हम सबको बताई। उसकी बात सुनकर हम सबने काली माता का धन्यवाद किया और अगले दिन हम सब मेरी बहन को लेकर काली माता के मंदिर गए और हमने माता रानी के दर्शन किए, जिसके बाद फिर कभी वो चुड़ैल मेरी बहन को दिखाई नहीं दी। तो दोस्तों, ये थी मेरी बहन के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना।